साल 1987 ये साल 1987 था जब भारत्य शांती सेना ने श्रिलंका में जाफना को लिटे के कबजे से मुफ्त कराने के लिए ओप्रेशन पवन शुरू किया था इसकी प्रिष्ट भूमी में भारत और श्रिलंका के बीच 29 जुलाई 1987 को हुआ वह शांती समझोता था जिसमें भारत के ततकालीन प्रधान मंत्री राजीव गांदी और श्रिलंका के ततकालीर राष्ट्रपती जे आर जैवनने ने हस्ताक्षर किया था समझोते के अनुसार श्रिलंका में जारी ग्रह युद को खत्म करना था इसके लिए श्रिलंका सरकार तमिल बहुत शेत्रों से सेना को बैरकों पे बुलाने और नागरिक सक्ता को बहाल करने पर राजी हो गई थी वही दूसरी ओर तमिल विद्रोहियों ने आत्म समर्वन की बात हुई लेकिन इस समझाते की बैठक में तमिल विद्रोहियों को शामिल नहीं किया गया तो वही साल की दूसरी बड़ी घटना मेरट के हाशिमपुरा में घटी जिससे पूरा देश हिल गया जहां एक समुदाय के सैकडों लोगों को मौत के घाट उतार दिया गया ये आरोप पीएसी पर लगा जिसके कई साल बाद हाइकोट ने 16 पीएसी कर्मियों को दोशी ठहराया और उम्रकैद की सजा सुनाई